हेलो बच्चों, NCERT line by line series में आपका स्वागत है। मैं हूं Dr.Zaki Jamal और आज हम पढ़ेंगे sexual reproduction in flowering plant का last topic apomixis and polyembryony. इससे पहले हम दो और चैप्टर यहाँ पढ़ चुके हैं यूट्यूब पर। एक हमने पढ़ा ह्यूमन रिप्रोडक्शन, दूसरा रिप्रोडक्टिव हेल्थ। अगर आपने अभी तक इन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर NCERT line by line series में क्लिक करिएगा और आपको सारे ही टॉपिक इसी सीक्वेंस में मिल जाएंगे जिस सीक्वेंस में ncert में दे रखे हैं। आज की क्लास है हमारी Apomixis और Polyembryony. शुरू करते हैं पहले Apomixis से। इस बात को सुनने से पहले एक छोटी सी बात आप याद करिए कि आपको ये बात नाइन टेंथ इलेवन से पढ़ाई जा रही है कि seed is a product of sexual reproduction, यानी फर्टिलाइजेशन होने के बाद ओवरी कन्वर्ट हो जाती है फ्रूट में और ओव्यूल कन्वर्ट हो जाता है सीड में। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है? Fusion of male and the female gamete, यानी कि एग सेल का मेल गैमीट के साथ फ्यूज हो जाना। लेकिन अगर यहाँ फर्टिलाइजेशन के बिना ही सीड का फॉर्मेशन हो जाए तो ये कहलाता है Apomixis, यानी कि formation of seed without fertilization is known as apomixis. एक जगह ncert में ऐसे लिखा हुआ है। अब क्योंकि सीड तो बनता है Sexual Reproduction से, जनरली एक्सेप्शन है in some plants of the family Asteraceae और ग्रासेस में ऐसा नहीं है, उनमें बिना फर्टिलाइजेशन के ही बन जाता है। तो इसलिए फिर इस बात को इस तरीके से कहा जाता है कि जनरली तो यही होता है कि फर्टिलाइजेशन के बाद सीड बनता है, लेकिन इन प्लांट्स में, in plants of the family Asteraceae and grasses बिना फर्टिलाइजेशन की सीड का फॉर्मेशन हो जाता है, इसे बोला जाता है Apomixis. अब क्योंकि सीड तो Sexual Reproduction से बनता है तो इसको इस तरह से भी ncert में कहा गया है कि apomixis is a type of asexual reproduction that mimic sexual reproduction, जो कि Sexual Reproduction की कॉपी करता है। अब समझने की बात यह है कि ऐसा है, हो कैसा रहा है कि बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना फ्यूजन ऑफ गैमीट्स के ही सीड बन जा रहा है, तो इसकी कई वजह है। ncert ने उनको दो टॉपिक में कवर किया। इन्होंने कवर किया कि अगर ऐसा हुआ कि एग सेल ही डिप्लॉयड है, तो अगर एग सेल डिप्लॉयड है तो उससे डायरेक्टली एम्ब्रियो बन जाए, क्योंकि अगर एग सेल हैप्लॉइड है तब जरूरत है ना सर मेल गैमीट की डिप्लॉयड जाइगोट बनाने के लिए। तो अगर एग सेल पहले से ही डिप्लॉयड है तो वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा डिप्लॉयड एम्ब्रियो के अंदर, और इधर एम्ब्रियो बनेगा उधर ओव्यूल ऑटोमेटिकली सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये डिप्लॉयड एग सेल कैसे बना, उसके पीछे वजह ये हो सकती है कि जो एम्ब्रियो सैक है वही डिप्लॉयड हो। एम्ब्रियो सैक डिप्लॉयड कैसे होगा? एम्ब्रियो सैक तो फंक्शनल मेगास्पोर से बनता है जो कि हैप्लॉइड होता है। तो हुआ यह है कि जो डिप्लॉयड मेगास्पोर मदर सेल है वही कन्वर्ट हो जाता है डायरेक्टली एम्ब्रियो सैक में। अब डिप्लॉयड मेगास्पोर मदर सेल ही डायरेक्टली एम्ब्रियो सैक में कन्वर्ट हो गया मियोसिस के बगैर ही, तो उसके अंदर तो फिर जितने भी सेल होंगे सबके सब डिप्लॉयड होंगे। ऐसा भी होता है कि डिप्लॉयड मेगास्पोर मदर सेल के अलावा कोई और दूसरा सेल जो कि डिप्लॉयड हो, न्यूसेलस इंटेगुमेंट का सेल, वो कन्वर्ट हो जाए डिप्लॉयड एम्ब्रियो सैक के अंदर, तो उससे भी आगे की कहानी ये होगी कि डिप्लॉयड एक्सेल है, डिप्लॉयड एक्सेल से डायरेक्टली डिप्लॉयड एम्ब्रियो बनेगा, इधर एम्ब्रियो बनेगा, बाहर ऑटोमेटिकली ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। एक वजह तो ये बताइए ncert में। दूसरी वजह जो कि ल्यूवेनहुक ने सिट्रस के अंदर नोटिस की थी, सिट्रस और मैंगो, सिट्रस यानी ऑरेंज और मैंगो में देखा जाता है कि उसके अंदर न्यूसेलस इंटेगुमेंट के सेल्स जो कि ऑफकोर्स डिप्लॉयड होंगे, प्लांट पार्ट है, ncert में न्यूसेलस लिखा हुआ है कि यही न्यूसेलस के सेल प्रोलिफरेट हो जाते हैं इंटू एम्ब्रियो। अब क्योंकि न्यूसेलस का सेल डिप्लॉयड है, अगर यही प्रोलिफरेट हो जाएगा डायरेक्टली इंटू एम्ब्रियो, अब वो न्यूसेलस जो है वो एम्ब्रियो सैक के बाहर मौजूद है, न्यूसेलस का सेल एम्ब्रियो में कन्वर्ट हुआ, प्रोट्रूड हो जाता है एम्ब्रियो सैक के अंदर।
अब अंदर तो एम्ब्रियो सैक में वैसे भी हैप्लॉइड एक्सेल मौजूद होगा, तो यहाँ फिर इस कंडीशन में देखा जाएगा एक्सेल भी जब मेल गैमीट से फ्यूज करेगा तो एक एम्ब्रियो बनेगा। तो यहाँ पर सिट्रस के अंदर, ऑरेंज के अंदर, मैंगो के अंदर देखा जाएगा बाहर न्यूसेलस का सेल भी एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो रहा है और अंदर जो नॉर्मली एक्सेल होता है वो भी एम्ब्रियो कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ इस सिचुएशन में एक और चीज़ देखी जाएगी, पॉली एम्ब्रियो, यानी presence of more than one embryo in the embryo sac. समझ में आ रही है वाली बात? तो डिप्लॉयड एक्सेल से अगर बन जाए एम्ब्रियो, डिप्लॉयड एम्ब्रियो, तब भी Apomixis हो जाएगी क्योंकि ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर न्यूसेलस का सेल प्रोलिफरेट हो जाएगा इनटू एम्ब्रियो, इधर एम्ब्रियो बनेगा, उधर ओव्यूल फॉरेन सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ में आ रही बात, ठीक है ना। अब इन्होंने आगे बताया कि Apomixis की हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर, और हॉर्टिकल्चर मतलब ये गार्डनिंग वगैरह, और एग्रीकल्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंस देखी जा रही है। उसकी वजह यह है कि वो किसान लोग, क्योंकि वेदर का कुछ पता नहीं कब बारिश हो जाए, कब आंधी हो जाए, कब बरसात, और बहुत सारे इंसेक्ट्स वगैरह नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो हर कोई ये चाहता है कि उसकी फसल के बचने के चांसेस बढ़ें। तो उसके लिए किसान लोग आजकल हाइब्रिड्स प्लांट इस्तेमाल कर रहे हैं। हाइब्रिडाइजेशन टॉपिक आपने सुना भी होगा, तो जेनेटिक्स वगैरह में भी पूरा एक चैप्टर था उसका स्ट्रेटजी, वो अब डिलीट हो गया NEET से। लेकिन ये बात तो जनरल से आपको याद है, जैसे अगर कोई एक प्लांट है उसकी यील्ड बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया पैदावार है, और एक दूसरा प्लांट है वो डिजीज़ रेजिस्टेंट है लेकिन उसकी पैदावार बहुत अच्छी नहीं है, ये डिजीज़ रेजिस्टेंट नहीं है, तो इन दोनों को अगर क्रॉस कराया जाए तो ऐसा हो सकता है एक नया प्लांट ऐसा बने जिसकी यील्ड भी बहुत बढ़िया हो और वो डिजीज रेजिस्टेंट भी। यही हाइब्रिडाइजेशन कहलाता है। अब जैसे कि आपने अगर दो प्लांट को मिला के एक नया प्लांट बनाया तो वो उसके अंदर तो फिर हेटेरोजाइगस कंडीशन आ जाएगी, दोनों के जीन्स मिल जाएंगे। जैसे जेनेटिक्स में आपने पढ़ा डिप्लॉयड डायहाइब्रिड क्रॉस के अंदर जो F one generation capital R small R capital Y small Y होता है। अब जब उससे गैमीट्स बनेंगे तो गैमीट्स उससे चार टाइप के बनते हैं। यही मामला यहाँ देखा जाता है कि जब आप हाइब्रिड से गैमीट्स बनाएंगे तो गैमीट फॉर्मेशन के दौरान तो एलील सेग्रीगेट कर जाते हैं, मतलब चार तरीके के आपको गैमीट मिलेंगे। अब कोई एक ही गैमीट जाके फ्यूज करेगा एक्सेल के साथ, तो जो पेरेंट प्लांट के पास कैरेक्टर थे वो सारे के सारे कैरेक्टर एक नए प्लांट के अंदर नहीं पहुंचेंगे। समझ रहा है मेरी बात? इसलिए मजबूरी होती है कि हाइब्रिड सीड्स को हर साल बनाया जाता है, मतलब प्लांट को तैयार कराया जाएगा, फिर उनके सीड इस्तेमाल होंगे। अब जाहिर सी बात है कई सौ हज़ार प्लांट्स के बीच में क्रॉस कराने के बाद फिर एक ऐसा प्लांट मिलता है जिसके अंदर डिजायर्ड वैरायटीज मौजूद होती है। अब जाहिर सी बात है इन सब में खर्चा बहुत आता है, तो जो हाइब्रिडाइजेशन कराने वाले लोग हैं वो पूरा खर्चा वसूल करते हैं, इसलिए हाइब्रिड सीड काफ़ी महंगे पड़ते हैं। किसान की मजबूरी उसे खरीदना हाइब्रिड सीड, क्योंकि हाइब्रिड सीड्स के बचने के चांसेस ज़्यादा हैं ऐसे प्लांट्स के। तो अब साइंटिस्ट दिमाग ये लगा रहे हैं कि अब ये जो कॉन्सेप्ट Apomixis वाला है कि डिप्लॉयड सेल डायरेक्टली एम्ब्रियो सैक में कन्वर्ट हो चला जा रहा है और फिर उससे सीड का फॉर्मेशन हो चला जा रहा है, तो अगर उन जीन्स का पता चल जाए जो कि इन सम प्लांट्स ऑफ फैमिली एस्टेरेसी और ग्रासेस के अंदर मौजूद हैं कि जिनकी वजह से डायरेक्टली एक सीड का फॉर्मेशन हो जा रहा है बिना फर्टिलाइजेशन के, तो हम उन जीन्स को पहुंचा देंगे वेक्टर के जरिए। बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आप सीखेंगे इस बात को, उन जीन्स को वेक्टर के जरिए बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आपको बताया जाएगा जीन को कैसे ट्रांसफर कराया जाता है, प्लांट के अंदर पहुंचा दें, तो फिर उस प्लांट के अंदर पहले से वो जीन मौजूद होंगे जो Apomixis कर लेते हैं।
तो फिर उससे फ़ायदा ये होगा कि हाइब्रिड से आप नया हाइब्रिड प्लांट बना लेंगे। अब क्योंकि वो बिल्कुल कॉपी होगा अपने, तो आप ये कहते हैं कि ये जो नया हाइब्रिड बनेगा Apomixis प्लांट वाला, Apomixis के जरिए, तो बिल्कुल कॉपी होगा अपने पेरेंट के, तो ऑफकोर्स आप उन्हें क्लोन भी कह सकते हैं। ncert लास्ट में पूछा गया है क्या फ़ायदा होगा अगर आप किसी हाइब्रिड को Apomixis बना के उगाएंगे, तो बिल्कुल पेरेंट प्लांट की तरह होगा। क्या आप उन्हें क्लोन भी कह सकते हैं? हाँ, उन्हें बिल्कुल क्लोन भी कह सकते हैं। क्या बात समझ में आई? बीच में मैंने हल्का जिक्र Polyembryony कहा था, किया था कि अगर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो मौजूद है एम्ब्रियो सैक में, एक से ज़्यादा एम्ब्रियो तभी होंगे जैसे एग सेल कन्वर्ट हो जाएगा एम्ब्रियो के अंदर, दूसरा बार न्यूसेलस या इंटेगुमेंट का सेल प्रोलिफरेट होकर एम्ब्रियो बन जाए, वो भी एम्ब्रियो सैक के अंदर आ जाए। इसको भी सबसे पहले इसी सिट्रस में ऑरेंज के अंदर देखा गया था, इसे बोला जाता है Polyembryony. एक बार देखते हैं ncert क्या कह रही है। Although seeds in general are the product of fertilization, generally seeds uh, fertilization से बनते हैं। A few flowering plants such as some species of Asteraceae and grasses, यहाँ से एक सवाल NEET में नया आपसे पूछा जा सकता है, have evolved a special mechanism to produce seed without fertilization. ये सवाल NEET में आ चुका है कि the formation of seed without fertilization is known as, आपको आंसर लगाना था Apomixis. What is fruit production without fertilization called? अगर फ्रूट का फॉर्मेशन होता है विदाउट फर्टिलाइजेशन तो इसे बोला जाता है पार्थेनोकार्पी। आपने पढ़ा होगा उधर ऑक्सिन जिब्रेलिन टॉपिक में क्लास इलेवेंथ में, और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट अभी भी हमने इस चैप्टर में पढ़ा था, पार्थेनोकार्पी कहलाता है। तो thus apomixis is a form of asexual reproduction that mimics sexual reproduction. इस लाइन से भी NEET में कई बार सवाल आ चुका है कि apomixis is a form of asexual reproduction that mimics sexual reproduction. There are several ways of development of apomictic seeds. Apomixis से जो सीड बनेंगे ऐसे सीड्स को एपोमिक्टिक सीड्स कहा जाएगा। इसके बनने की जो वजह है उनको ncert ने दो टॉपिक में कवर किया। In some species the diploid egg cell, diploid egg cell होगा। अब डिप्लॉयड एग सेल इसलिए होगा क्योंकि एम्ब्रियो सैक ही डिप्लॉयड, एम्ब्रियो सैक ही डिप्लॉयड। तो डिप्लॉयड एम्ब्रियो सैक अगर होगा तो फिर उसका डिप्लॉयड एग सेल होगा, उसके अंदर सारी सेल डिप्लॉयड होंगे। अब डिप्लॉयड एम्ब्रियो सैक कैसे होगा कि वो किसी डिप्लॉयड सेल से बना होगा, जैसे कि डिप्लॉयड मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस ना हो, डायरेक्टली उससे डिप्लॉयड एम्ब्रियो सैक बन जाए, है ना। या मेगास्पोर मदर सेल के अलावा कोई दूसरे डिप्लॉयड सेल है स्पोरोफाइट का प्लांट पार्ट का, उससे डायरेक्टली डिप्लॉयड एम्ब्रियो सैक बन जाए, तो जाहिर सी बात है फिर उस एम्ब्रियो सैक के अंदर जितने भी सेल होंगे वो होंगे डिप्लॉयड, एग सेल भी होगा डिप्लॉयड। तो जब एग सेल होगा डिप्लॉयड तो फिर बिना रिडक्शन डिवीजन के वो डेवलप हो जाएगा एम्ब्रियो के अंदर, क्योंकि डिप्लॉयड एग सेल है तो फर्टिलाइजेशन की जरूरत ही नहीं है, तो फॉरन डिप्लॉयड एम्ब्रियो बनेगा बिना फर्टिलाइजेशन के। अब जब डिप्लॉयड एम्ब्रियो बनेगा इधर उधर ऑटोमेटिकली ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरी उन्होंने वजह बताई है, in many citrus and mango, citrus यानी ऑरेंज और मैंगो, इनमें ये देखा जाता है सिट्रस मैंगो की वेराइटीज में some of the nucellar cells, इन्होंने न्यूसेलर सेल्स को कवर किया है, एम्ब्रियो सैक के बाहर जो मौजूद होते हैं। वैसे दूसरी किताबों में इंटेगुमेंट्स का भी जिक्र किया गया। Surrounding the embryo sac start dividing, protrude into embryo sac, embryo sac में वो दाखिल हो जाते हैं, घुस जाते हैं, and develop into the embryo. तो न्यूसेलस से भी एम्ब्रियो बन जाते हैं। किसमें बात हो रही है? ऑरेंज और मैंगो, यानी सिट्रस और मैंगो के अंदर। In such species each ovule contains many embryo, क्योंकि यहाँ ओव्यूल के अंदर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो होते हैं, एक तो एक्सल से एम्ब्रियो बनेगा ही और दूसरा वो न्यूसेलस वाला सेल भी एम्ब्रियो कन्वर्ट हो गया। Occurrence of more than one embryo in a seed, तो इन्होंने बताया कि अगर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो आपको नजर आते हैं सीड के अंदर तो ये Polyembryony कह रहा था। वैसे टर्म से समझ, पॉली यानी बहुत सारे, एम्ब्रियो यानी एम्ब्रियो। अगर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो मौजूद होंगे सीड के अंदर तो इसे बोला जाएगा Polyembryony. Take out some seeds of orange and squeeze them, आप ऑरेंज के कुछ सीड्स लें और उन्हें दबाएं, स्क्यूज करें, सिट्रस ऑरेंज को कहा जाता है। Observe the many embryos of different size and shape from each seed, वो यहाँ समझाना चाह रहे हैं कि आपको सीड के अंदर काफ़ी सारे एम्ब्रियो दिख जाएंगे। Count the number of embryo in each seed, आप उसे काउंट कर लीजिए। What would be the genetic nature of apomictic embryo, genetic nature क्या होगा एपोमिक्टिक एम्ब्रियो का? They are similar to the parent. Can they be called clones, क्या आप उन्हें क्लोन्स कह सकते हैं? ऑफ कोर्स हम उन्हें क्लोन्स कह सकते हैं। ठीक है, आगे इन्होंने थोड़ा सा वो जो एपोमिक्टिक एम्ब्रियो के बारे में बता ही रही थी, हम बात कर रहे थे अभी Apomixis के बारे में, हाइब्रिड सीड इंडस्ट्री में उसकी अहमियत समझाई। Hybrid varieties of several of our food and vegetable crops are being extensively cultivated. ये बता रहे हैं कि ज़्यादातर जो फूड क्रॉप्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, वो सब हाइब्रिड वैरायटीज ही आजकल इस्तेमाल हो रही हैं, क्योंकि किसान चांस नहीं लेना चाहता कि ऐसा ना हो कि फसल ख़राब हो जाए। Cultivation of hybrid had tremendously increase productivity, hybrid से ऑफ कोर्स प्रोडक्शन बढ़ा है। One of the problem of hybrid is that hybrid seeds have to be produced every year. जो एक बहुत बड़ी परेशानी हाइब्रिड के साथ कि उनको हर साल बनाना पड़ता है, क्योंकि आप हाइब्रिड सीड के सीड से नए प्लांट नहीं बना सकते, क्योंकि at the time of gamete form में एलील सेग्रीगेट हो जाते हैं। डायहाइब्रिड क्रॉस का एफ वन जनरेशन वाला आप जाके देखिएगा एक बार, capital R small R capital Y small, चार तरीके गैमेट बनाता है वो। अब जब फर्टिलाइजेशन होगा उस दौरान तो कोई एक ही गैमेट फ्यूज करेगा तो बाकी के जीन्स तो पीछे छूट जाएंगे। One of the problems of the hybrid is that hybrid seeds have to be produced every year. हर साल बनाने पड़ते हैं। If the seeds collected from the hybrids are sown, अगर जो सीड्स हाइब्रिड के जरिए कलेक्ट किए आप उन्हें ग्रो कराएंगे, the plant in the progeny will segregate. जो प्लांट है प्रोजेनी उनको उसके जो एलील सेग्रीगेट हो जाएंगे, do not maintain the hybrid character. वो सारे कैरेक्टर आपको एक सीड के अंदर, एक प्लांट के अंदर नहीं मिलेंगे। Production of hybrid seed is costly. Production hybrid seed का कॉस्टली होता है, कई सौ हज़ार प्लांट को मिलाने पर तब जाके एक नया प्लांट तैयार होता है, तो जाहिर सी बात है कीमत तो बढ़ ही जाएगी। And hence the cost of the hybrid seed become too expensive for the farmers, इसलिए काफ़ी महंगे पड़ते हैं। If these hybrids are made into apomicts, यहाँ पर ये टॉपिक पर आए कि अगर इन हाइब्रिड्स को एपोमिक्स में कन्वर्ट कर लिया जाए, if these hybrids are made into apomicts there is no segregation of character, फिर आपका सेग्रीगेशन नहीं होगा कैरेक्टर का, क्योंकि उसके पास तो सारे के सारे जीन सेम ही हैं।
In the hybrid progeny, then the farmers can keep on using the hybrid seed to raise new crop year by year. तो फिर आप उन सीड्स को बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि सेग्रीगेशन कैरेक्टर का नहीं होगा। And it does not have to buy hybrid seeds every year, उन्हें फिर हर साल नए हाइब्रिड सीड नहीं खरीदने पड़ेंगे। Because of the importance of apomixis in hybrid seed industry, यहाँ से एक सवाल NEET में पूछा जा सकता है, हाइब्रिड सीड इंडस्ट्री में किसकी बहुत अहमियत है, तो आप बोलेंगे Apomixis की। Active research is going on in many laboratories around the world to understand the genetics of apomixis, कि समझ में आ जाए इसके पीछे कौन से जीन्स हैं, and the transfer of apomictic genes into the hybrid varieties, और फिर वो एपोमिक्टिक जीन्स को ट्रांसफर कर देंगे हाइब्रिड वैरायटीज में, ताकि ऑटोमेटिकली उसके अंदर फिर सीड का फॉर्मेशन हो जाए बिना फर्टिलाइजेशन के। तो फिर क्योंकि वो सीड बिना फर्टिलाइजेशन के बना एक ही पेरेंट से, तो बिल्कुल क्लोन टाइप होगा, आप उसे फिर इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि उससे बिल्कुल ऐसे ही प्लांट प्रोड्यूस होगा जैसे कि पेरेंट प्लांट। समझ में आ गई बात। थोड़ा सा समरी भी देख लेते हैं एक बार, कुछ लाइन इसमें भी एक दो अच्छी सी दे रखी है। ज़्यादातर चीज़ें इसके अंदर वही हैं जो हम पहले से पढ़ चुके हैं। Flower are the seat of sexual reproduction flowering plant यानी एंजियोस्पर्म, इस लाइन से सवाल बन सकता है। The site of sexual reproduction in angiosperm is flower. In the flower androecium consist of stamens, आप जानते हैं, represent the male reproductive organ, gynoecium consist of pistil, represent the female reproductive organ. इन सब के बारे में बात कर चुके हैं। अ टिपिकल एंथर is, इस लाइन से सवाल बन सकता है, बाइलोब, डाइथिकस एंड टेट्रास्पोरेंजिएट, दो लोब होते हैं, दो वॉल होती हैं हर लोब के अंदर और चार पॉलन सैक होते हैं। Pollen grain developed inside the microsporangium, pollen grain microsporangium यानी पॉलन सैक के अंदर बनते हैं। Four wall layer, the epidermis, endothecium, middle layer and the tapetum surround the microsporangium. Cells of the sporogenous tissue lying in the centre of the microspore undergo meiosis, microsporogenesis होती है to form tetrad of microspore, और उनसे बनता है microspore tetrad. Individual microspore mature into pollen grain, और फिर यही माइक्रोस्पोर कन्वर्ट हो जाते हैं पॉलन ग्रेन। ये सब आप जानते हैं बात। Pollen grain represent the male gametophytic generation, ये भी एक सवाल बनता है। मेल गैमेटोफाइट है, it represent the male gametophytic generation. The pollen grains have a two layered wall, the outer exine and the inner intine. ठीक है, सब पढ़ चुके हैं हम। The exine is made up of sporopollenin and has the germ pore. Pollen grains may have two cell, अगर पॉलन ग्रेन में दो सेल हैं तो वो होंगे वेजिटेटिव सेल या जनरेटिव सेल, या फिर हो सकते हैं थ्री सेल, तो उसमें जनरेटिव सेल कन्वर्ट हो जाता है दो मेल गैमीट में माइटोसिस के जरिए at the time of shedding. The pistil has three part, pistil के तीन पार्ट होते हैं, stigma, style, ovary. Ovule are present in the ovary. The ovules have a stalk called the funicle, protective integuments and an opening called micropyle. ये सब हमारा हो चुका है, कोई कायदे की लाइन होगी तो उसमें दोबारा से रिपीट कर दूंगा। The central tissue in the is the nucellus in which the archesporium differentiate. देखिए उन्होंने थ्योरी में नहीं जिक्र किया था, यहाँ इन्होंने बताया है सेंट्रल टिश्यू न्यूसेलस का है जिसमें कि आर्किस्पोरियम डिफरेंशिएट करते हैं, मतलब न्यूसेलस सेल से ही आर्किस्पोरियल सेल बनते हैं, उसी को उन्होंने आर्किस्पोरियम यहाँ लिखा हुआ है। फिर वो आर्किस्पोरियल सेल डिवाइड करता है into outer primary parietal cell, inner primary sporogenous cell. The cell of the archesporium, the megaspore mother cell divide meiotically. Archesporial cell divide करेगा into outer primary parietal cell, inner primary sporogenous cell. Inner primary sporogenous cell behave as the megaspore mother cell. यहाँ से फिर आगे कहानी मेगास्पोर वाली जाएगी कि मियोसिस होगी, चार मेगास्पोर बनेंगे, तीन डीजनरेट कर जाएंगे, एक बचेगा fourth from the micropyle.
The cell of the archesporium, uh, the megaspore mother cell divide meiotically and one of the megaspore forms the embryo sac, और एक embryo sac functional megaspore बना देगा embryo sac, the female gametophyte. The nature, uh, the mature embryo sac is seven celled eight nucleate. ये लाइन भी हम कई बार सुन चुके हैं कि एम्ब्रियो सैक कैसा होता है, सेवन सेल्ड होता है, एट न्यूक्लिएट होता है और उसका डेवलपमेंट मोनोस्पोरिक होता है, नहीं वो सिंगल मेगास्पोर से बनता है, है ना। At the micropylar end the egg apparatus consisting of the two synergid, micropylar end पर जो एग एपरेटस है, ये भी सवाल आ चुका है NEET में, उसमें होते हैं दो सिनर्जिड और एक axle. At the chalazal end three antipodal, chalazal end पर तीन एंटीपोडल्स हैं, ये भी हम पढ़ चुके हैं पहले। At the centre is a large central cell, centre में है लार्ज सेंट्रल सेल जिसके अंदर मौजूद होते हैं two polar nuclei. Pollination is the mechanism to transfer of the pollen grain from anther to the stigma. Pollinating agent are either abiotic, wind, water or biotic, यानी कि animals. Pollen pistil interaction involve all event from the landing of the pollen grain on the stigma until the pollen tube enters the embryo sac when the pollen is compatible, और pollen inhibition when the pollen is incompatible. ये पूरी बात भी हम उधर पढ़ चुके हैं। Following compatible pollination, pollen grain germinate on the stigma and the resulting pollen tube grow through the style, enter the ovules and finally discharge two male gamete in one of the synergid. वो डबल फर्टिलाइजेशन वाली बात चल रही है। Angiosperm exhibit double fertilization because two fusion events occur in each embryo sac, namely the syngamy and the triple fusion. ये वाली लाइन भी आप बहुत बार सुन चुके हैं कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर है एंजियोस्पर्म का डबल फर्टिलाइजेशन और दो जो फर्टिलाइजेशन का नाम है सिंगैमी और ट्रिपल फ्यूजन। ठीक है। The product of these fusions are the diploid zygote and the triploid primary endosperm nucleus. In the primary endosperm cell, zygote develops into the embryo and the primary endosperm cell form the endosperm tissue. ये बात भी हमारी हो चुकी है। Formation of endosperm always precede development of the embryo, यानी एंडोस्पर्म का जो फॉर्मेशन है वो अब हमेशा एम्ब्रियो के फॉर्मेशन से पहले शुरू हो जाएगा। The developing embryo passes through different stages such as the pro embryo बनेगा पहले, फिर ग्लोबुलर एम्ब्रियो, फिर heart shaped embryo before maturation. Mature dicot embryo has two cotyledons and an embryonal axis with epicotyl and the hypocotyl. ये सब भी हम पढ़ चुके हैं। Embryos of the monocots have single cotyledon जिसे बोला जाता है scutellum. After fertilization ovary develops into the fruits and ovule develop into the seed. ये बात भी हमारी हो चुकी है। Uh, the phenomena called the apomixis is found in some angiosperm, particularly in the grasses and in some plants of family Asteraceae. ये भी आपने सुना। It result in the formation of seed without fertilization. ये सवाल आ चुका है। The formation of seed without fertilization is called apomixis. इस लाइन से कंपटीशन सवाल आ चुका है। Apomixis have several advantages in horticulture यानी गार्डनिंग एंड एग्रीकल्चर खेती बाड़ी। तो ये सवाल आप याद कर लेंगे। Apomixis have several advantage in horticulture and agriculture.
Some angiosperm produce more than one embryo in their seed. This phenomena is called polyembryony. तो अगर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो मौजूद होंगे सीड के अंदर तो इसको Polyembryony कहा जाएगा। तो अगर एक से ज़्यादा एम्ब्रियो होते हैं सीड के अंदर, इसे बोला जाता है Polyembryony. यहाँ पर हमारा sexual reproduction flowering plant chapter finish हुआ। उम्मीद है कि आपको NCERT line by line series समझ में आ रही होगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को NCERT समझने में ही दिक्कत होती है, इसीलिए यहाँ पर ये यूट्यूब पर ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट किया गया है फ्री में ही आपको, ताकि आप बच्चों को मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। अगले कुछ चैप्टर्स हम चाहेंगे कि इलेवेंथ के पढ़ें। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि आप अगला चैप्टर कौन सा पढ़ना चाहते हैं। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।